हेलो एवरीबन वेलकम टू डाइनमिक स्टेडी मैं विबेक सुकला आज आपके लिए पापीक अडिमिस्टेशन जून 2019 का लास्ट पार्ट जो हमारा को कवर कर देगा और आज हमारा जून 2019 पेपर कंफ्रेट हो जाएगा तो जिन्होंने वीडियो पहले 90 कोशन की नहीं देखी है तो जाकर के वीडियो देखे और आज 100 कोशन कवर हो जाएगा ठीक है तो देखते हैं हमारे 10 mcqs कौन-कौन से आए वह तो लास्ट हमारे 10 mcqs तो पहला कोशन क्या था उसमें जमा 91 कोशन है वीडियो तो फोलोविंग इस नोट नेसेसरी अंडर टेकन बिफोर सेटिंग आउट टू ओप्जरिवेशन फोर रिसर्च इस्टटी अब यहां से यह औलोकन से कोशन आये हुआ रिसर्च हमारे यूनिट से जो हमारे यूनि को देखना है ठीक है तो पहला है थिंग टूबी ओप्जावड सेकेंड है में थर्ड फोर रिकोर्डिंग अब्जरबेशन थर्ड आइडेंटिफाइंग देक्वेशन टूबी आस्ट तेन फॉर्ट टूल्स टू एंस्योर क्रेक्टनेस इन अब्जरबेशन अंसर हमारा है थर्ड जो कि हमारा आइडेंटिफाइंग देक्वेशन टूबी आस्ट ठीक है तो आयोप कोशन समझ में आ रहा होगा आप सबको किसमी यहीं पूछा गया था कि और लोकल में कौन से इसमें कौन सा तत्त्व कौन सा आवस्यक नहीं है तो पहला है थिंग टूबी ऑब्जर के लिए आवस्यक है और सेकिंड क्या है मेथल्ट ओब रिकॉर्डिंग ऑप्जरिवेशन तो यह भी आवस्यक है और थार्ड है अधिन्फाइंग देक्वेशन टूबी आज तो जरूरी नहीं है कि आप ठीक है पूछी जाने वाले प्रश्णों की पहचान करें ठीक है तो होते हैं तो उसका राइट जो हमारा कंपोनेंट्स होते हैं राइट और सेक्वेशन ओडर के आगया है ठीक है तो आपको बताना है तो पहला अप्शन है इंट्रोडक्शन और रैस्टनल फॉर्ट इस्टडी सेगेंड है डिसकेशन ओन्दा मेथोडोलोजी यूज़ फॉर फॉर्ट इस्टडी थर्ड है कंप्लेट डिसकेशन ओप देजल्ट ओफ और फैंडिंग्स और फॉर्ट है रिवीव ऑप दे लिट्रेचर इजामेट फॉर्ट इस्टडी ओप्शन से ए बीसीडी एसीडीवी एडीवीशी एडीवीशी एडीशीवी तो हमारा अंसर क्या ह जो पहली आ हमारां इंट्रोडेक्शन यहा उसके बाद के उसके मारा ने प्लत में अकोया हो प्रिक्र慶ं प्रुच्वी डिसकेर का Patriot lived in सब्सक्राइब कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी कि थर्ड कोशन क्या कहता है विच दो फोल इस नोट प्रैक्टिकल एथिकल प्रिंसिपल इनोटेटेटेट वाइज जे मिट सेल डैट सेफ मोरालिटी इन पबिक एड़िस्टेशन तो पहला इन्होंने इनका अंसर देखते है क्या है पहला इनका अंसर है second freedom of thoughts इन्होंने ट्रथफूलनेस की बात कही थी इन्होंने थ्रूबनेस की बात कही थी लेकिन उन्होंने freedom of thoughts की बात नहीं कही थी क्या कहता है which of the following is not an example of primary source of data अब यहां बताना है primary source of data का उधारन कौन सा नहीं है तो पहला है इंटर्वी जी बिल्कुलिए data तो है आप इंटर्वी में भी आप primary data collect करते हैं लेकिन जो आर्टिकल्स होते हैं जो आप क्या हो तो वह secondary data होते हैं आप उनसे बढ़े करके आप नटाटा बनाते हैं और secondary data में आते हैं कि कि तो आई हो पॉस्ट समझ मागया होगा निट्स को सब्सक्राइब करते हैं अरे इंटर्वी मास ओप डाटा इन सम काइंड ओप कंसाइस और लोजिकल ओडर इस नोंस यहां पताना है कि यहां पर जो हमारा ठीक है डाटा दिया हुआ है इसमें कोन सा है जो लोजिकल है और बस थोड़ा सा माइंड अगर आप उसमें किस्ट के टाइम करते हुँ टाइम पर थोड़ा सा सोचे तो इस बेस पर आपका आराम से अंसर निकल सकता है तो उसमें क्या होता है कि आप जो भी दिया हुआ है ठीक है डाटा दिया हुआ है जो भी हमारा उसमें दिया हु हो है तो आप उसको क्या करते हैं एक टेबल फो में आप आरेंज करते हैं तो उसको क्या है लोजिकल फोर्म में होता है जब आप डाटा करते हैं तो उसी नहीं होती है कि आप डाटा एडिट करने क्लासिफाई कर रहे हैं आप डाटा एड़ेस्ट कर रहे हैं लेकि जब आप तो किसी डाटा को जो मॉनें आंकड़े होते हैं इसको अफ व्ball को सो क्या करते हैं आप उसको ठीक है टेडिये करते हैं तेकर अपयद्लेट करते हैं एक the next question प्रशना वाली जम त्यार करने में कौन से महत्रपूर्ण उसका उद्येश से नहीं है सकस्फुली गदरिं इन फिसे शक्राइश नियुए से कि रिक प्रशना की सवय है next question क्या क्याता है which the following is not the correct meaning of a hypothesis hypothesis से question आया हुआ को से में correct meaning नहीं है पहला it is a simple statement that explains some event it is true statement about something it is a belief about something it is a prediction that such some conclusion तो इसमें से जो हमारा second option है कि हमेशा true नहीं होता hypothesis रोंग भी हो सकता है तो इस तरिके से अगर हम पर true statement लिखा है तो गलत हो जाएगे वाकि तीनों statement सही है कि नेर्ट्स कोशन assertion and reasons था assertion हमारा क्या कहता है conceptual research is related to some abstract idea or theory ठीक है तो क्या सही है देखते है reason क्या है it is data based research coming up with conclusion capable of being verified जी है तो गलत लग रहा है reason तुमारे assertion क्या conceptual research is related to some abstract ideas and theory because it is data based research coming up with conclusion capable of being verified तो जब हमने reason पढ़ा था तो reason हमागा अगर पहले ही हमारा गलत सुन बता रहा है ठीक है तो हमें इसका answer check करने की जरूरत नहीं हम direct answer लगा सकते हैं see next question क्या कहता है looking back I think it was more difficulty to see what the problem more than solve them what does one infer from the statement of Darwin अभी Darwin का statement दिया गया है कॉंसे में से बताते हैं कौन सोने क्या हल करना चाहिए difficulty in identifying issue for undertaking research difficulty in formulation of research problem difficulty in selecting tools for collecting data difficulty in preparing research design तो इनका answer क्या होगा second होगा जो किसमें बाकिर रिसर्च प्रोड़म में के जो हम design करते हैं तो उसमें यह हमारा ठीक है difficulty आते हैं उसकी बार करते हैं कि आज कामरा लास्ट कोशन और जो आज कमारा हंडेस्ट क्या कहता है which is the following character of science to method in reflect in the statement criticism in the life of blood of science of Carl P. ठीक है अभी इस्टेटमेंट दिया हुआ काल्पी अर्शन का कि criticism is the life of blood of science ठीक है यह कि इसको भी ध्यान में कि पहला एथिकल न्यूट्राइलिटी जेन्राइलिटी प्रेडिक्शन बेस्टोन प्रोबैबिलिटी पब्लिक मेथोडोलोजिकल एफ़र्डिंग टेस्टिंग टेस्टिंग पाने कि दूशन की बात तो आज हमारे 10 हमारे 100 को संग कम्प्रीट हो गए है और आज आज हमारा ठीक है जून 2019 पेपर भी कम्प्रीट हो गया उसके साथ दिसंबर 2019 पेपर भी मारे कम्प्रीट हो गया और आज के हमारे 10 mcq research एपिट्यूट से थे जो हमारे 10 यूनिट है subject में ठीक है और उसे पहले हमने ठीक है कि government का दिया था दिन पब्लिक पोल्सी तरीक सी जून 2019 पेपर में क्या हुआ था कि जो पेपर पूछे गया थे वह उनिट वाइस पूछे गया थे कि पर यूनिट टैने कस्टिशन से दिए हुए था पटेक जो हमने किया थोड़ से जो कोशन है वह था उसमें नाइन कोशन दिये हुए थे जो कमपेर्टिव पब्लिक अडिश्ट से जवाया थो उसमें मार 11 कोशन के तो बाकि सभी यूनिट पे इस बार सैसे सहाथ यूनिट से उचा किया था तो उनके लिए आप सब के लिए वीडियो ठीक है नेस्ट दिसमबर 2018 पेपर कवर करेंगे